अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप हमारा नेक्स्ट रीडियो सबसे पहले देख सकें आज मैं बता रही हूँ आपको यह वैल रेट का एमरोडी ब्लाउस है इसको कटिंग करना और स्टेचिंग करना आज कल मार्केट में इस ताइप की नेक बने हुए ब्लाउस जादा तर चल रहे हैं इसको किस तरह से कटिंग करके सीलना है वो मैं आपको बताऊंगी आज यह आगे ही फ्रंट डिजाइन है यह बैट डिजाइन है यह स्लीज की डिजाइन है पहले हम फ्रंट बाग कट कर रहे है इसको जो डिजाइन दीकर आपको नेक का इसके बीच में से इसको बनाबल लेना है इस तरह से इसकी लेंट 17 इंच की है, तो हमें नॉर्मल ही हम सीलते हैं, तब 2 इंच एक्ष्ट्रा रखते हैं मार्जन के लिए, अब हमारे पास अगर कपड़ा देखिया कम हैं, तो 17 इंच जो हमारी लेंट है वो यह हो गई, आदा इंच सिलाई के लिए हो गया, इसके यहां पर हम एक्ष्ट्रा कपड़ा लगा के अंदर कर सकते हैं, और इधर से भी हमें आदा इंच छोड़ना है, बस्ट हम गले की कटिंग कर रहे हैं, हम 3 इंच, शोल्डर है, साड़े तीन ले रहे हैं, आम सोल में 7 इंच ले रही ह चेस्ट का फॉर्थ बाग हमें लेना है, 42 चेस्ट है, उसका फॉर्थ बाग 10.5 इंच, 2 इंच एक्ष्टा मार्जन के लिए, 5 इंच गोलाई के लिए, इसले रहे हैं, अब हम बैट का हिस्सा कटिंग करें, इसको भी सेम, इसी तरह से, बीच में से, आपको डबल करके बिचाना है, कि अज़ाली के लिए, विए बाग है, जब हमादी है, 6 बाग हावादी तरह सकता शज़ी तरह सक्पैक, क्यों दोड़ा करते हैं वेके बैटका, इसी तरह आप आगे और बेट साइट की दोनों के नाप के अक्सर लिखाई लेसे हैं साइच किये इसकी नेट पे हमें स्टेशिंग करेंगे इसका जो तीधा भाग है वो हमें अंदर की तरफ रखना है इस तरह की नेट डिजाइन में हमें इस दिलाई मेरे से स्टार्ट करनी है, फ्रएंट, पहले में इदर कच्छी सीलही लगा रही हूए, यह देखे फ्रेंट, यहाँपर हमने कच्छी सीलही लगा लिया है, बैक सइड से लगाए था हमने, अब हमें, जो हमारे में कपडा है, इदर लगाएंगे हम, फिनिशिंग से, यह यह देखिए प्रेंस हमने नजदी नजदी इधर शिलाई लगा लिए अब इसका जो यह में मिडल पॉइंट है आप हमें कट लगाना है यहां रहे कि यह जो दागाय शिलाई वाला यह नहीं कटना चाहिए अब हमें अक्तर वाले कपड़े को इसे मोड़ना है इधर जमती शिलाई लगानी है इधर के पूरे में हमने जमती शिलाई कर दी है अब इसे तोल्डर से पकड़ना है अब हमें कमेंट में जरूर बताईए आपको मारा वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए शेयर कीजिए अब हम बैक नेक बनाएंगे इसके अभी सीधे इसे को अंदर की तरफ रखना है और पहले हमें अक्तर की साइड इधर कच्छी से लगानी है मीडर से अब हमें यहां जंकी से लगा रहे हैं इस तरह आप कोई भी एमरेटी वर्स के ब्लाउस इस तरह से नेक्स से आखर सकते हैं झाल झाल वर्स के लगाना है